Hello friends, welcome to S Learning. S Learning में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज से हम लोग देखेंगे CTET previous year paper से जो जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनका हम लोग पार्ट वाइज डिस्कस करेंगे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो 2014 में आया हुआ questions child development padagogy, तो उनका हम लोग आज 15 क्वेश्चन ही देखेंगे, बाकी के 15 क्वेश्चन हम लोग बाकी के पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, cognitive development is supported by, यानी संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा समर्थित होता है। तो आप लोग भी साथ साथ आंसर को सोचिए। इसका करेक्ट आंसर होगा नंबर थ्री, यानी providing a rich and varied environment, एक समृद्ध और विविधतापूर्ण वातावरण उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इज, यानी मानव विकास क्या है। ह्यूमन डेवलपमेंट होता है बहुत क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव, यानी मात्रात्मक और गुणात्मक, यानी क्वेश्चन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा मात्रात्मक और गुणात्मक का जो गुणनफल होता है वही क्या है, मानव विकास है। तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, the nature nurture debate refers to, यानी प्रकृति पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। यह होता है जेनेटिक्स और एनवायरनमेंट, यानी अनुवंश आनुवंशिकी और वातावरण से संबंधित होता है प्रकृति पोषण विवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं number four, which of the following is a passive agency of socialization, निम्न में से कौन सा समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, इस इनमें से जो निष्क्रिय एजेंसी है समाजीकरण का उनको हम लोग देख उनको ढूंढना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा पब्लिक लाइब्रेरी, यानी सार्वजनिक पुस्तकालय। बाकी स्वास्थ्य क्लब, परिवार, इको क्लब, ये क्या होता है, ये होता है active agency of socialization. Next question देख लेते हैं, in Vygotsky's theory which aspect of development gets neglected, यानी वाइगोत्स्की के सिद्धांत में विकास के निम्नलिखित में से कौन से पहलू की उपेक्षा होती है। इनमें से करेक्ट आंसर होगा बायोलॉजिकल, नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी जैविक, क्योंकि वाइगोत्स्की ने सामाजिक, सांस्कृतिक और भाषाई पर रिसर्च किया या फिर डिस्कस किया, लेकिन जैविक यानी बायोलॉजिकल पर कोई ध्यान नहीं दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, Which of the following stages are involved when infants think with their eyes, ear and hands? एक वर्ष तक के शिशु जब आँख, कान और हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? यह पियाजे से संबंधित है। पियाजे का जो चार स्टेज दिया है उनमें से इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? सेंसरी मोटर स्टेज यानी इंद्रिय जनित गमक स्तर। इस स्तर में बालक क्या करते हैं? आँख, कान और हाथों से सोचते हैं, यानी आइज, एयर एंड हैंड्स से सोचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं seven number. Riya does not agree with Rishabh about setting up a class picnic. She thinks that the rules can be revised to suit the majority. This kind of peer disagreement according to the Piaget refers to, यानी रिया कक्षा पिकनिक तय करने हेतु ऋषभ से क्या नहीं है, सहमत नहीं है। वो सोचती है कि बहुमत के अनुकूल बनाने के लिए नियमों का क्या किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। ये सहपाठी विरोध पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये होगा मॉरलिटी ऑफ कोऑपरेशन यानी सहयोग की नैतिकता। आप लोग भी साथ साथ सोचिए कौन सा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following is a form of Sternberg triarchic theory of intelligence, यानी निम्न में से कौन सा स्टर्नबर्ग का बुद्धि का त्रिस्तरीय सिद्धांत का एक रूप है? ये होगा प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस यानी व्यवहारिक बुद्धि। रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने तीन तरह की बुद्धि के बारे में बताया है, उनमें से प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस यानी व्यवहारिक बुद्धि भी एक शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Who developed the first intelligence test, यानी किससे, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था? यह किया था अल्फ्रेड बीने। अल्फ्रेड बीने ने ही सर्वप्रथम क्या किया, बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा अल्फ्रेड बीने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Phonological awareness refers to the ability to, यानी ध्वनि संबंधी जागरूकता निम्नलिखित में से किस क्षमता से संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर होगा पहला नंबर, ध्वनि संरचना पर चिंतन करना और उसमें हेरफेर करना, यानी reflect and manipulate the sound structure, ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Gender discrimination in in a classroom, यानी कक्षा कक्ष में जेंडर विभेद क्या होता है? ये होता है may lead to diminished effort और परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स, यानी पुरुष शिक्षार्थियों, शिक्षार्थियों के हसनमुख प्रयासों अथवा निष्पादन का कारण बन सकता है। टू नंबर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which one of the following is an example of learning style, यानी निम्न में से कौन सा सीखने की शैली का एक उदाहरण है। इसका करेक्ट आंसर होगा विजुअल, यानी सक्सेस, सक्सेस और विजुअल क्या होगा, एग्जाम्पल है लर्निंग स्टाइल का। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। A teacher collects and reads the work of the class, then plans and adjusts the next lesson to meet students' need he she is doing. एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्र करता है और उन्हें पढ़ता है, उसके बाद योजना बनाता है और अपने अगले पाठ को शिक्षार्थियों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए समायोजित करता है। वो कर रहा है, कर रही है, क्या कर रही है, सीखने के लिए आकलन कर रहे हैं। इसका असेसमेंट फॉर लर्निंग इसका करेक्ट आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Question question number 14, teachers who work under school based assessment, यानी वे शिक-, वे शिक्षक जो विद्यालय आधारित आकलन का अंतर्गत कार्य करते हैं, उसका क्या होगा, feel a sense of ownership for the system, यानी व्यवस्था के लिए स्वामित्व का भावना रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं आज के लिए last. How do grades differ from marks, this questions belong to which of the following classes of the questions, यानी ग्रेड अंकों से कैसे अलग है, ये प्रश्न निम्न में से किस प्रकार के प्रश्न से संबंधित रखता है। ये क्वेश्चन है विश्लेषणात्मक यानी analytic, analytic questions. So friends, आज हम लोग 15 क्वेश्चन ही डिस्कस कर लिया, बाकी के 15 क्वेश्चन हम लोग दूसरे क्लास में यानी दूसरे पार्ट में डिस्कस करेंगे। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चैनल पे न-, नया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।